Hello dear friends, welcome to our channel exam zone academy. आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट जो हिंदी का टॉपिक है, वाक्यांश के लिएएकशब्द, क्योंकि इससे 3 से 4 क्वेश्चन प्रत्येक एग्जाम में पूछे जाते हैं जिसमें हिंदी ग्रामर पूछी जाती है। और मैंने ये डिसाइड किया है कि प्रत्येक हफ्ते एक वीक में एक क्लास जो होगी वो ऐसी क्लास होगी, किसी भी एक चैप्टर को उठा के होगी, वो पूरी उसकी मैराथन होगी। ये भी 73 पेज की पीडीएफ है, इसमें पूरी क्लास, इसमें 385 जो इसके क्वेश्चंस हैं वो मैंने डिस्कस किए हैं और ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। और ये मेरा दावा है कि कोशिश भी कि इससे बाहर आपको कोई भी क्वेश्चंस नहीं मिलेगा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस हिंदी के लिए। तो हमारी एक शायरी है, न तमन्नाएं सोचती हैं न हम मजबूर हैं, हम तुम सोचते हैं कि हम कितनी दूर हैं। तो मुश्किल से कहो कि हम दूर नहीं, हम तुम्हारे पास हैं, मंजिल के पास हैं, लेकिन हम तुम न सोचें। तमन्नाएं सोचते हैं ना हम मजबूर हैं, न तमन्नाएं सोचते हैं ना हम मजबूर हैं, हम तुम सोचते हैं कि हम कितनी दूर हैं। जिस दिन लगन कर लिया उस दिन मंजिल को पा जाओगे। कोई भी ऐसी चीज है जो पाने से रह नहीं गई। तो आप क्या यार, हम भी पाए हैं नौकरी भाई, आप भी पा जाओगे। आपकी मेरी एज कितनी, 22 ईयर्स, अभी मैंने 3 एग्जाम क्वालिफाई, आप भी कर सकते हैं। अभी भी मैं कंटिन्यू तैयारी कर रहा हूँ, लेकिन आप लोगों के लिए ये थोड़ा मेरी तरफ से प्रयास है। आप लोगों को ये प्रयास पसंद आता है तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। क्योंकि लोग कहते हैं कि फ्री में कोई चीज अच्छी नहीं मिलती। एक तेज जो एक कौन पता नहीं कौन टीचर है, वो कहते थे फ्री वाले तो फ्रॉड करते। अरे भाई आ जा, तेरे अंदर दम हो तो 1 घंटे पढ़ा के दिखा यार। फ्री में कुछ तो कर बच्चों के लिए, किसी के लिए कर, देश के लिए कर यार। इसको, इन युवाओं को, आने वाली पीढ़ियों को शिक्षित करके तो जा। कुछ तो करना ना पड़े, बातें छौंकना पड़े यार। ये जिंदगी बना के रखा है, करना कुछ नहीं, लेना ना देना। आ जाओ यार 2 घंटे, वहां तो पैसा मिलता है, यहाँ क्या मिलता है, यहाँ क्या मिलता है, घंटा घंटा मिलता है। आओ फिर करो आके, करना ना पड़ेगा किसी को बातें छौंकने के लिए। आएंगे प्रीवियस ईयर की सारी बुकें, क्वेश्चंस कंप्लीट कर लेंगे, तैयार कर लेंगे। इसमें बहुत मेहनत लगी है। अरे वो तो भाई गूगल पे, वेबसाइटों पे सर्च करो, वो सब प्रीवियस ईयर मिल जाते हैं। और वो क्या करते हैं, उसकी मार्केटिंग करने के लिए 350 रुपये, 400 रुपये। अरे यार फ्री में वो मिल जाते हैं, तुम भी छपवा के दे दो यार बच्चों को। हम तो कहते हैं, मेरा भैया exam zone academy चैनल है, वहां पे इसका सारी पीडीएफ मिल जाएगी। आप लोगों को पढ़ना है तो आप वहां से उठा सकते हैं, ठीक है। चलो फिर स्टार्ट करते हैं। वाक्यांश के लिएएकशब्द जो पहले कभी नहीं हुआ उसे अभूतपूर्व क्या कहते हैं, अभूतपूर्व कहते हैं। जो पहले कभी ना हुआ हो उसे अभूतपूर्व कहा जाता है।
जिसका खंडन ना किया जा सके उसे खंडनीय कहते हैं। क्या कहते हैं? खंडनीय कहते हैं। जिसका खंडन किया जा सके उसे खंडनीय कहते हैं, जिसका ना किया जा सके उसे अखंडनीय कहते हैं। जिसकी गहराई का पता ना हो उसे अथाह या अगाध कहते हैं। क्या कहते हैं? अथाह या अगाध कहते हैं। जो शोक करने योग्य होता उसे अशोक कहते हैं। क्या कहते हैं? अशोक कहते हैं। अशोक मतलब जो शोक करने योग्य होता है। जो चिंता के योग्य ना होता उसे अचिंतनीय या अचिंत कहते हैं। क्या कहते हैं? अचिंतनीय या अचिंत कहते हैं। जो सबके अंतःकरण की बात को जानने वाला होता उसे अंतर्यामी कहते हैं। क्या कहते हैं? अंतर्यामी कहते हैं। कहते नहीं यार तुम तो बहुत अंतर्यामी हो, दिलों की भी बात जान लेते हो। तो जो सबके अंतःकरण की बात जानता उसे अंतर्यामी कहते हैं। क्या कहते हैं? अंतर्यामी कहते हैं। जो बीत चुका होता उसे अतीत कहते हैं। जो होने वाला होता उसे भविष्य कहते हैं। जो दिखाई ना पड़े उसे अदृश्य या अप्रत्यक्ष कहते हैं। क्या कहते हैं? अदृश्य या अप्रत्यक्ष कहते हैं। जैसे ईश्वर भगवान क्या होता, वो दिखाई नहीं पड़ता, तो वो क्या होता, ये अदृश्य या अप्रत्यक्ष शक्ति होती है। जो कभी नहीं मरता उसे अमृत या अमर कहते हैं। कहते हैं देवता जो होते हैं, आत्मा ना मरती है ना जलती है, ना इसे आग जला सकती, ना पानी इसे सुखा गला सकता है, ना वायु सुखा सकती। ये तो अमर है, ये कभी नहीं मरती है। तो जो कभी नहीं मरता वो अमर होता, अमर्त होता। जो दूर की सोचता उसे दूरदर्शी या अग्रसोची कहते हैं। क्या कहते हैं? दूरदर्शी या अग्रसोची कहते हैं। धरती और आकाश के बीच का स्थान जो होता उसे अंतरिक्ष कहते हैं। जहां पर धरती और आकाश के बीच का स्थान जो होता उसे अंतरिक्ष कहते हैं। जहां पर धरती और आकाश जो मिलता हुआ दिखाई देता है उसे क्षितिज कहते हैं। क्या कहते हैं? क्षितिज कहते हैं। किसी देश के अंदर होने वाला या उससे संबंध रखने वाले को अंतर्देशी कहते हैं। जो बहुत से देशों से संबंध रखता है उसे बहुदेशीय कहते हैं। क्या कहते हैं? बहुदेशीय कहते हैं। जिस पर आक्रमण ना किया गया हो उसे अनाक्रांत कहते हैं। क्या कहते हैं? अनाक्रांत कहते हैं। जिस पर आक्रमण ना किया गया हो। जिसे जीता ना जा सके उसे अजेय कहते हैं। जिसे जीता जा सके उसे जेय कहते हैं। बिना वेतन के काम करने वाले को अवेतनिक कहते हैं और वेतन के लिए काम करने वाले को वेतनिक कहते हैं। जिसका जन्म पहले हुआ हो उसे अग्रज कहते हैं। जिसका जन्म बाद में हुआ हो उसे अनुज कहते हैं। अग्रज मतलब बड़ा भाई होता है, अग्रज अनुज मतलब छोटा भाई होता है। जिसकी गिनती पहले हो उसे अग्रगण्य कहते हैं। क्या कहते हैं? अग्रगण्य कहते हैं। जिसे पराजित ना किया गया हो उसे अपराजय कहते हैं। क्या कहते हैं? अपराजय कहते हैं। और जिसे पराजित किया गया हो उसे पराजय कहते हैं। जिसे पराजित ना किया गया हो उसे अपराजय कहते हैं। अधिक बढ़ा चढ़ाकर कहना अतिशयोक्ति होती। क्या होती? अतिशयोक्ति होती है। अधिक बढ़ा चढ़ाकर कहना होता। जिसका परिहार ना हो सके उसे अपरिहार्य कहते हैं। क्या कहते हैं? अपरिहार्य कहते हैं।
जो पहले दिया जाए उसे अग्रिम कहते हैं। क्या कहते हैं? अग्रिम कहते हैं। जो पहले दिया जा सके उसे अग्रिम कहते हैं। जिसको जीतने वाला कोई शत्रु जन्मा ना हो या जिसका कोई शत्रु ना हो उसे अजात शत्रु कहते हैं। क्या कहते हैं? अजात शत्रु कहते हैं। जिसके पास कुछ ना हो उसे अकिंचन कहते हैं। क्या कहते हैं? अकिंचन कहते हैं। जो कानून के प्रतिकूल हो, जो विधि के विरुद्ध हो उसे अवैध या अविधिक कहते हैं। क्या कहते हैं? अवैध या अविधिक कहते हैं। जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके उसे अप्रमेय कहते हैं। क्या कहते हैं? अप्रमेय कहते हैं। जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके उसे अप्रमेय कहते हैं। जो तौला या नापा ना जा सके उसे अपरिमेय कहते हैं। जिसे नापा या तौला जा सके उसे परिमेय कहते हैं। जिसका विवाह ना हुआ हो उसे अविवाहित कहते हैं। जिसका विवाह हुआ हो उसे विवाहित कहते हैं। जिसका इलाज ना हो सके उसे असाध्य कहते हैं। जिसका हो सके उसे साध्य कहते हैं। जो नहीं हो सकता है उसे असंभव कहते हैं। जो हो सकता है उसे संभव कहते हैं। अवश्य जो अवश्य होने वाला होता उसे अवश्यंभावी कहते हैं। क्या कहते हैं? अवश्यंभावी कहते हैं। जिस पर उपकार किया गया हो उसे उपकृत कहते हैं। क्या कहते हैं? उपकृत कहते हैं। व्यर्थ या अनुचित खर्च करने वाले को अपव्ययी कहते हैं। क्या कहते हैं? अपव्ययी कहते हैं। और जो कम खर्च करता है उसे मितव्ययी कहते हैं। जिस वस्तु के आर पार देखा जा सके उसे अपारदर्शी कहते हैं। जिसके नहीं देखा जा सके, जिसके देखा ना जा सके उसे अपारदर्शी कहते हैं। जिसके देखा जा सके उसे पारदर्शी कहते हैं। क्या कहते हैं? पारदर्शी कहते हैं। पारदर्शी कहते हैं। ठीक है, पारदर्शी कहते हैं। जिसकी पहले से कोई आशा ना हो उसे अप्रत्याशित कहते हैं। क्या कहते हैं? अप्रत्याशित कहते हैं। जो भेदा या तोड़ा ना जा सके उसे अभेद्य कहते हैं। जो इस लोक में संभव ना हो उसे अलौकिक कहते हैं। किसी कार्य के लिए दी जाने वाली आर्थिक सहायता को अनुदान कहते हैं। क्या कहते हैं? अनुदान कहते हैं। जिसका जन्म छोटी जाति में हुआ हो उसे अत्यंज कहते हैं। क्या कहते हैं? अत्यंज कहते हैं। जो बड़ी जाति में जन्म होता है या कुल में जन्म होता है उसे कुलीन कहते हैं। जो अभी अभी उत्पन्न हुआ हो उसे अद्य प्रसूत कहते हैं। क्या कहते हैं? अद्य प्रसूत कहते हैं। जिसके समान कोई दूसरा ना हो उसे अद्वितीय कहते हैं। क्या कहते हैं? अद्वितीय कहते हैं। कम बोलने वाले को अल्पभाषी या मितभाषी कहते हैं। जो ज्यादा बोलता उसे वाचाल कहते हैं। जिसका कभी अंत ना हो उसे अनंत कहते हैं। जो थोड़ा जानने वाला होता उसे अल्पज्ञ कहते हैं। जो ज्यादा जानता उसे बहुज्ञ कहते या सर्वज्ञ कहते, जो सब कुछ जानता हो। जो कुछ ना जानता हो उसे अज्ञ या अज्ञानी कहते हैं। जो जानता हो उसे विज्ञ या विज्ञानी कहते हैं। जिसको क्षमा ना किया जा सके उसे अक्षम्य कहते हैं। जिसे क्षमा किया जा सके उसे क्षम्य कहते हैं। जो जाना ना जा सके उसे अज्ञेय कहते हैं। जिसे जाना जा सके उसे ज्ञेय कहते हैं।
जिस पर मुकदमा चल रहा हो, जिस पर अभियोग लगाया गया हो, उसे अभियुक्त या अभियोगी कहते हैं। क्या कहते हैं? अभियुक्त या अभियोगी कहते हैं। जिसके आने की कोई तिथि ना हो उसे अतिथि कहते हैं। क्या कहते हैं? अतिथि कहते हैं। जिसकी कोई सीमा ना हो उसे असीम कहते हैं। क्या कहते हैं? असीम कहते हैं। पहाड़ी के ऊपरी भाग को आदित्य का कहते हैं। क्या कहते हैं? आदित्य का कहते हैं। अनुकरण करने योग्य को अनुकरणीय कहते हैं। क्या कहते हैं? अनुकरणीय कहते हैं। जिसे भुलाया ना जा सके उसे अविस्मृत कहते हैं। क्या कहते हैं? अविस्मृत कहते हैं। राज्य द्वारा निकाला गया आधिकारिक आदेश जो होता उसे अध्यादेश कहते हैं। क्या कहते हैं? अध्यादेश कहते हैं। जिसकी उपमा ना हो उसे अनुपम कहते हैं। क्या कहते हैं? अनुपम कहते हैं। कनिष्ठा और मध्यमा के बीच की अंगुली जो होती उसे अनामिका कहते हैं। क्या कहते हैं? अनामिका कहते हैं। जिसे भुलाया ना जा गया हो या जो बिना भुलाए आया हो उसे अनाहूत कहते हैं। क्या कहते हैं? अनाहूत कहते हैं। वर्षा का अभाव या वर्षा का ना होना अनावृष्टि होती, वर्षा का होना या वो ज्यादा होती तो उसे अतिवृष्टि कहते हैं। जिसका निर्णय ना हुआ हो उसे अनिर्णीत कहते हैं। जिसका निर्णय ना हुआ हो उसे अनिर्णीत कहते हैं। जिसका वाणी या वचन द्वारा वर्णन न किया जा सके उसे अवर्णनीय या वर्णनीय कहते हैं। जिसे शब्दों में ना कहा जा सके उसे अकथनीय कहते हैं। जिसे कहा जा सके उसे कथनीय कहते हैं। जिस पर अनुग्रह किया गया हो उसे अनुग्रहित कहते हैं। किसी के पीछे चलने वाला अनुयायी या अनुचर कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? अनुयायी या अनुचर कहते हैं, जो किसी के पीछे चलने वाला होता है। राजभवन के अंदर महिलाओं का जो निवास होता है उसे अंतःपुर कहते हैं। क्या कहते हैं? अंतःपुर कहते हैं। रूप के अनुसार जो होता उसे अनुरूप कहते हैं। क्या कहते हैं? अनुरूप कहते हैं। सोच समझकर कार्य न करने वाला अविवेकी होता है। क्या होता? अविवेकी होता है। जिसकी परिभाषा देना संभव नहीं होता उसे अपरिभाषित कहते हैं। क्या कहते हैं? अपरिभाषित कहते हैं। जो हिसाब किताब की जांच करता हो उसे अंकेक्षक कहते हैं। क्या कहते हैं? अंकेक्षक कहते हैं। विकृत शब्द या बिगड़ा हुआ शब्द होता उसे अपभ्रंश कहते हैं। क्या कहते हैं? अपभ्रंश कहते हैं। बिना पलक गिराए या झपकाए होता उसे अपलक या अनिमेष कहते हैं। क्या कहते हैं? अपलक या अनिमेष कहते हैं। मास के बिना किसी पक्ष की 15वीं तिथि जो होती उसे अमावस्या कहते हैं। क्या कहते हैं? अमावस्या कहते हैं। अंक में सोने वाली जो स्त्री होती है उसे अंक शयनी कहते हैं। क्या कहते हैं? अंक शयनी कहते हैं। जो विश्वास करने योग्य ना होता उसे अविश्वसनीय कहते हैं। क्या कहते हैं? अविश्वसनीय कहते हैं। जो विश्वास करने योग्य होता उसे विश्वसनीय कहते हैं। सर्वाधिक संपन्न शासकीय अधिकारी जो होता उसे अधिनायक कहते हैं। क्या कहते हैं? अधिनायक कहते हैं।
अधिकार या कब्जे में आया हुआ जो होता उसे अधिकृत कहते हैं। क्या कहते हैं? अधिकृत कहते हैं। मूल घटाने की क्रिया को अवमूल्यन कहते हैं। क्या कहते हैं? अवमूल्यन कहते हैं। जैसे भारत में अभी तक 3 बार मुद्रा का अवमूल्यन हो चुका। उसके क्या होता है? विदेशी देश में अवमूल्यन क्या होता है? किसी विदेशी जो देश की मुद्रा होती उसके समक्ष क्या होती, हमारी मुद्रा का जो तुलना होती उसको कम कर दिया जाता, वैल्यू को कम कर दिया जाता, उसे मुद्रा का अवमूल्यन कहा जाता है। किसी मत या प्रस्ताव को समर्थन किया जाता है उसे अनुमोदन कहते हैं। जो कभी नहीं, जो अभी तक ना आया हो उसे अनागात कहते हैं। क्या कहते हैं? अनागात कहते हैं। जिसका दूसरा कोई उपाय ना होता है उसे अनन्योपाय कहते हैं। क्या कहते हैं? अनन्योपाय कहते हैं। दूसरी मां की कोख में जन्म लेने वाला होता उसे अन्योदर कहते हैं। क्या कहते हैं? अन्योदर कहते हैं। अन्योदर कहते हैं। जिसका जन्म अंडे से होता है उसे अंडज कहते हैं। क्या कहते हैं? अंडज कहते हैं। जो पहले कभी नहीं सुना गया हो उसे अनुश्रुत कहते हैं। क्या कहते हैं? अनुश्रुत कहते हैं। जो बे न किया जा सके उसे अव्यय कहते हैं। क्या कहते हैं? अव्यय कहते हैं। गुरु के समीप या साथ रहने वाला विद्यार्थी जो होता उसे अंतेवासी कहते हैं। क्या कहते हैं? अंतेवासी कहते हैं। जो बदला ना जा सके उसे अपरिवर्तनीय कहते हैं। जो बदला ना जा सके उसे अपरिवर्तनीय कहते हैं। जिसका उत्तर ना दिया जा सके उसे क्या कहते हैं? अनुत्तरित कहते हैं। जिसका उत्तर दिया जा सके उसे उत्तरित कहते हैं। परंपरा से चली आई जो हुई बातें या उक्त होती उसे अनुसृत कहते हैं। क्या कहते हैं? ये हमारे परंपराओं से चली हुई अनुसृत कथाएं हैं, तो ये अनुसृत जो परंपराओं से चली हुई आती है उसे अनुसृत कहते हैं। जिसकी बाहें घुटने या जांघों तक होती उसे अजानबाहु कहते हैं। क्या कहते हैं? अजानबाहु कहते हैं। जिसकी बाहें घुटने तक होती उसे अजानबाहु कहते हैं। जिसका आदि और अंत ना हो उसे शाश्वत कहते हैं। क्या कहते हैं? उसका शाश्वत कहते हैं। जो इधर उधर से घूमता फिरता रहता है उसे आगंतुक कहते हैं। क्या कहते हैं? आगंतुक कहते हैं। जो अपने पैरों पर खड़ा होता उसे आत्मनिर्भर कहते हैं। क्या कहते हैं? आत्मनिर्भर कहते हैं। जो अपने पैरों पर खड़ा होता है, आदि से अंत तक जो होता है उसे आद्योपांत कहते हैं। क्या कहते हैं? आद्योपांत कहते हैं। जिसकी आशा ना की गई होती है उसे आशातीत कहते हैं। क्या कहते हैं? आशातीत कहते हैं। जो आदर करने योग्य होता उसे आदरणीय कहते हैं। क्या कहते हैं? आदरणीय कहते हैं। वह कवि जो तत्काल कविता कर डालता उसे आशुकवि कहते हैं। क्या कहते हैं? आशुकवि कहते हैं। सिर से पैर तक जो होता है उसके अपाद मस्तक कहते हैं। सिर से पैर तक अपाद मस्तक कहते हैं। आकाश में गगन, आकाश या गगन को चूमने वाले को आकाश चुंबी या गगन चुंबी कहते हैं। क्या कहते हैं? आकाश चुंबी या गगन चुंबी कहते हैं। जो आकाश को चूमने वाला या गगन को चूमने वाला होता है। वह स्त्री जिसका पति परदेश से लौट आया हो उसे आगत पतिका कहते हैं। क्या कहते हैं? आगत पतिका कहते हैं। वह स्त्री जिसका पति परदेश से लौट आया हो।
वह स्त्री जिसका पति जो होता है परदेश से या परदेश से आने वाला होता है उसे आगम्य पतिका कहते हैं। क्या कहते हैं? आगमस्य पतिका कहते हैं। आगमिष्य पतिका कहते हैं, जिसका आगमिष्य पतिका कहते हैं, जिसका पति जो होता परदेश से आने वाला हो। जो ईश्वर को जानता हो उसे आस्तिक कहते हैं, जो नहीं जानता हो उसे नास्तिक कहते हैं। अतिथि की सेवा करने वाला आतिथेयी होता है। क्या होता? आतिथेयी होता है, अतिथि की सेवा करने वाला होता है। अनिश्चित जीविका को आकाश वृत्ति कहते हैं। क्या कहते हैं? आकाश वृत्ति कहते हैं अनिश्चित जीविका के लिए। जड़ से चोटी तक जो होता है उसे आमूल चूल कहते हैं। क्या कहते हैं? आमूल चूल कहते हैं, जड़ से चोटी तक। अपने को धोखा देना जो होता है वो आत्मवंचना होती। क्या होती? आत्मवंचना होती, अपने से अपने को धोखा देना। इंद्रियों के पहुंच के बाहर या इंद्रियों से जो परे होता है उसे इंद्रियातीत कहते हैं। क्या कहते हैं? इंद्रियातीत कहते हैं। आप जो इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर चुका हो उसे जितेंद्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं? जितेंद्रिया कहते हैं। इतिहास को जानने वाला जो होता है उसे इतिहासकार कहते हैं। क्या कहते हैं? इतिहासकार कहते हैं। इतिहासकार कहते हैं। जो इच्छा के अधीन होता है उसे इच्छाधीन कहते हैं। क्या कहते हैं? इच्छाधीन कहते हैं। दूसरों की उन्नति को ना देख सकना उसे ईर्ष्या कहते हैं। क्या कहते हैं? ईर्ष्या कहते हैं, जो दूसरों की उन्नति को नहीं देखते। जिसका एक ईर्ष्या की गई हो उसे ईर्ष्यित कहते हैं। क्या कहते हैं? जिसके साथ में ईर्ष्या की गई होती उसे ईर्ष्यित कहते हैं। क्या कहते हैं? ईर्ष्यित कहते हैं। ईर्ष्यित कहते हैं। पर्वत के नीचे तलहटी की जो भूमि होती है उसे उपत्यका कहते हैं। क्या कहते हैं? उपत्यका कहते हैं। जबकि ऊपर की जो भूमि होती है उसे अधित्यका कहते हैं। जिसने ऋण चुका दिया हो उसे उऋण कहते हैं। जिसने ऋण नहीं चुकाया वो ऋणी होता है। जो सब कुछ उदारता से देना जानता हो उसे उदार मना कहते हैं। क्या कहते हैं? उदार मना कहते हैं। ऊंचे स्वर से उच्चारण किया गया हो उसे ऊर्ध्वोच्चारित कहते हैं। क्या कहते हैं? ऊर्ध्वोच्चारित कहते हैं। किसी के बाद उसकी संपत्ति या पद को ग्रहण करने वाला जो अधिकारी होता है उसे उत्तराधिकारी कहते हैं। क्या कहते हैं? उत्तराधिकारी कहते हैं। जो ऊपर कहा गया हो उसे उपर्युक्त कहते हैं। क्या कहते हैं? उपर्युक्त कहते हैं। उपकार करने वाला जो होता उसे उपकारी कहते हैं। जो किसी नियम का पालन ना करे उसे उच्चलंख कहते हैं। क्या कहते हैं? उच्चरंखल कहते हैं। जो धरती फोड़कर जन्मता है उसे उद्भिज कहते हैं। क्या कहते हैं? उद्भिज कहते हैं। जो छाती या पेट के बल पर चलता है उसे उरग कहते हैं। क्या कहते हैं? उरग कहते हैं। जिसका हृदय उदार हो उसे उदार हृदय कहते हैं। जिसका हृदय जो होता वो उदार होता उसे उदार हृदय कहते हैं। जो उदार वृत्ति का होता उसे उदार चेता कहते हैं। क्या कहते हैं? उसे उदार चेता कहते हैं। जो भूमि उपजाऊ होती है उसे उर्वरा कहते हैं। क्या कहते हैं? उर्वरा कहते हैं।
जिस भूमि में कुछ उत्पन्न ना होता हो उसे ऊसर कहते हैं। क्या कहते हैं? ऊसर कहते हैं। जिस भूमि में कुछ भी उत्पन्न ना होता उसे ऊसर कहते हैं। ऊपर की ओर जाने वाला जो होता उसे ऊर्ध्वगामी कहते हैं, जबकि नीचे की ओर आने वाला होता उसे अधोगामी कहते हैं। जिसका जन्म गर्मी में हुआ होता है उसे ऊष्मज कहते हैं। अन्य से संबंध रखने वाला जो होता है उसे एकांतिक कहते हैं। क्या कहते हैं? एकांतिक कहते हैं। जिसका चित्त एक ही विषय में लगा हो उसे एकाग्रचित कहते हैं। क्या कहते हैं? एकाग्रचित कहते हैं। जहां कोई दूसरा ना हो उसे एकांत कहते हैं। क्या कहते हैं? एकांत कहते हैं। इंद्र का जो सफेद हाथी होता उसे एरावत कहते हैं। इंद्र को पुरंदर भी कहते हैं। किलों को ढहने वाले को पुरंदर कहते हैं। इस लोक में संबंध रखने वाले को अहलौकिक कहते हैं। जो अपनी इच्छा पर निर्भर हो उसे ऐच्छिक कहते हैं। क्या कहते हैं? ऐच्छिक कहते हैं। विश्व के देशों की खेल प्रतियोगिता जो होती है उसे ओलंपिक कहते हैं। जिसका संबंध उपन्यास से होता उसे औपन्यासिक कहते हैं। औपन्यासिक कहते हैं। अपनी विवाहिता पत्नी से उत्पन्न जो होता उसे औरस कहते हैं। क्या कहते हैं? औरस कहते हैं। जो अच्छे या ऊंचे कुल में उत्पन्न होता उसे कुलीन कहते हैं। क्या कहते हैं? कुलीन कहते हैं। धन के देवता को कुबेर कहते हैं। कमल के समान आंख वाली जो होती उसे कमल नयनी कहते हैं। जो काल से परे होती उसे कालतीत कहते हैं। जो कल्पना से परे होती है उसे कल्पनातीत कहते हैं। जो स्त्री दुराचारिणी होती उसे कुल्टा कहते हैं। क्या कहते हैं? कुल्टा कहते हैं। कठिनाई से होने वाला जो होता उसे कष्ट साध्य कहते हैं। भूख प्यास से घबराया हुआ जो होता है उसे कातर या अधीर कहते हैं। सुंदर और बड़े बालों वाली जो स्त्री होती है उसे केसनी कहते हैं। क्या कहते हैं? केसनी कहते हैं। व्यक्ति जिसका ज्ञान अपने तक सीमित होता है उसे कूपमंडूक कहते हैं। क्या कहते हैं? कूपमंडूक कहते हैं। जो माल लिया गया हो उसे क्रीत कहते हैं। क्या कहते हैं? खरीदा हुआ जो माल होता है उसे क्रीत कहते हैं। जो अभी विवाह ना किया गया हो उसे कुंवारा कहते हैं। क्या कहते हैं? कुंवारा कहते हैं। जिसकी गर्दन कबूतर की तरह सुंदर होती है उसे कपोत ग्रीवा कहते हैं। क्या कहते हैं? कपोत ग्रीवा कहते हैं। जिसकी सुंदर कबूतर की तरह गर्दन सुंदर होती है। जो स्त्री कविता रचती है उसे कवित्री कहते हैं। जो किसी वस्तु को देखने अथवा सुनने की प्रबल इच्छा होती है उसे कौतूहल कहते हैं। क्या कहते हैं? कौतूहल कहते हैं। जो केंद्र की ओर उन्मुख होता है उसे केंद्राभिमुख कहते हैं। क्या कहते हैं? केंद्राभिमुख कहते हैं। जो अपना उद्देश्य सिद्ध होने पर संतुष्ट होता है उसे कृतार्थ कहते हैं। क्या कहते हैं? कृतार्थ कहते हैं। किए हुए उपहार को भूल जाने वाला जो होता है वो कृतज्ञ होता है। क्या होता है? कृतज्ञ होता है।
जिसका कोई हिस्सा टूटकर अलग हो जाए उसे खंडित कहते हैं। क्या कहते हैं? खंडित कहते हैं। जो खाया जा सके या जो खाने योग्य हो उसे खाद्य कहते हैं। क्या कहते हैं? खाद्य कहते हैं। क्या कहते हैं? खाद्य कहते हैं। जो भवन गिर गया हो उसे खंडहर कहते हैं। क्या कहते हैं? खंडहर कहते हैं। जो आकाश में चलता होता है उसे नभचर या खेचर कहते हैं। जो आकाश को चूमता है उसे आकाशचुंबी या गगनचुंबी कहते हैं। जिसका ज्ञान इंद्रियों द्वारा हो सके या जो इंद्रियों को जान सके उसे गोचर कहते हैं। जो पहाड़ को धारण करता है उसे गिरधारी या श्री कृष्ण कहते हैं। क्या कहते हैं? गिरधारी या श्री कृष्ण कहते हैं। हाथी का जो बच्चा होता उसे कलब कहते हैं। क्या कहते हैं? कलब कहते हैं। सफेद हाथी जो होता उसे इंद्र का सफेद हाथी उसे ऐरावत कहते हैं। जो बदली हुई परिस्थितियों के अनुकूल अपने को बदल सके उसे गतिशील या गत्यात्मक कहते हैं। क्या कहते हैं? गतिशील या गत्यात्मक कहते हैं। घर या देश के अंदर की आपस के लोगों या दलों की लड़ाई जो होती है उसे गृह युद्ध कहते हैं। क्या कहते हैं? गृह युद्ध कहते हैं। गृह युद्ध कहते हैं। जिसका ज्ञान इंद्रियों द्वारा ना हो सके या जो इंद्रियों के ज्ञान में ना हो उसे गोतीत कहते हैं। क्या कहते हैं? गोतीत कहते हैं। जिस पशु के पेट में बच्चा होता है उसे गाभिन कहते हैं, जबकि तत्सम में इसे गर्भिणी कहते हैं। जो बात छिपाई गई हो उसे गोपनीय कहते हैं। क्या कहते हैं? गोपनीय कहते हैं। गांव से संबंधित जो होता है उसे ग्रामीण कहते हैं। शहर से संबंध रखने वाले को शहरी कहते हैं। घुलन योग्य जो होता है, घुलने योग्य, उसे घुलनशील कहते हैं। क्या कहते हैं? घुलनशील कहते हैं। दो पर्वतों के बीच की जो भूमि होती है उसे घाटी कहते हैं। क्या कहते हैं? घाटी कहते हैं। जहां से अनेक मार्ग चारों ओर जाते उसे चौराहा कहते हैं। क्या कहते हैं? चौराहा कहते हैं। सारे पृथ्वी का राजा जो होता है उसे चक्रवर्ती कहते हैं। क्या कहते हैं? चक्रवर्ती कहते हैं। चिरकाल तक जीवित रहने वाला जो होता है उसे चिरंजीवी कहते हैं। चंद्रमा की वह स्थिति जब उस पर पृथ्वी की छाया पड़ने से उसका कुछ या सारा भाग दिखाई नहीं देता उसे चंद्र ग्रहण कहते हैं। जिनके चार पैर होते हैं उन्हें चतुष्पद या चौराया कहते हैं। क्या कहते हैं? चतुष्पद या चौपाया कहते हैं, जिनके चार पैर होते हैं, जिनके चार पैर होते हैं। ऐसा कभी जिसमें गद पद का मिश्रण होता है उसे गद और पद का जो मिश्रण होता है उसे चंपू काव्य कहते हैं। क्या कहते हैं? चंपू काव्य। चिरकाल तक बने रहने को चिरस्थायी कहते हैं। क्या कहते हैं? चिरस्थायी कहते हैं। जो सदा से चला आ रहा हो उसे शाश्वत या चिरंतन कहते हैं। क्या कहते हैं? शाश्वत या चिरंतन कहते हैं। जिसके सिर पर चंद्रमा हो उसे चंद्रशेखर कहते हैं। क्या कहते हैं? चंद्रशेखर कहते हैं। आंखों को अच्छा लगने वाला जो होता है उसे चक्षुष्य कहते हैं। क्या कहते हैं? चक्षुष्य कहते हैं। जिसके हाथ में चक्र होता है उसे चक्रपाण या चक्रधारी कहते हैं। क्या कहते हैं? चक्रपाण या पाण या चक्रधारी कहते हैं। छोटे से छोटे से छोटे दोस्त को खोजने वाला जो होता है उसे छिद्रान्वेषी कहते हैं। क्या कहते हैं? छिद्रान्वेषी कहते हैं। छिपे छिपे बीच में रहना होता है उसे छदम वेश कहते हैं। क्या कहते हैं? छदम वेश कहते हैं, छिपे वेश में जो रहता है। सेना के ठहरने का स्थान जो होता है उसे छावनी कहते हैं। सेना के स्थान ठहरने का जो होता है छावनी कहते हैं। जिसने इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर ली उसे जितेंद्रिय कहते हैं। क्या कहते हैं? जितेंद्रिय कहते हैं। कुछ जानने या ज्ञान प्राप्त करने की जो चाह होती है उसे जिज्ञासा कहते हैं। जीने की प्रबल इच्छा जो होती है उसे जिजीविषा कहते हैं। क्या कहते हैं? जिजीविषा कहते हैं। जानने की इच्छा रखने वाला जो होता है उसे जिज्ञासु कहते हैं। क्या कहते हैं? जिज्ञासु कहते हैं। जनता द्वारा संचालित जो शासन होता है उसे जनतंत्र कहते हैं। क्या कहते हैं? जनतंत्र कहते हैं। किसी पर विजय प्राप्त करने की इच्छा रखने वाला जो होता है उसे जिगीष कहते हैं। क्या कहते हैं? जिगीष कहते हैं। जल में पैदा होने वाला होता है उसे जलज कहते हैं। क्या कहते हैं? जलज कहते हैं। जाति से निष्कासित जाति जो होता है वो बहिष्कृत होता है। क्या होता है? बहिष्कृत होता है। जो अवैध संस्थान जो होती है उसे जारज कहते हैं। क्या कहते हैं? जारज कहते हैं। पेट की जो अग्नि होती है उसे जठराग्नि कहते हैं। क्या कहते हैं? जठराग्नि कहते हैं। पेट बेटी का जो पति होता है उसे जमाता कहते हैं। क्या कहते हैं? जमाता कहते हैं। किसी ग्रंथ या रचना की टीका करने वाला जो होता है उसे टीकाकार कहते हैं। क्या कहते हैं? टीकाकार कहते हैं। सिक्के ढालने का जो होता है, ढालने का जो कारखाना होता है उसे टकसाल कहते हैं। क्या कहते हैं? टकसाल कहते हैं। टाइप करने की कला जो होती है उसे टंकण कहते हैं। चारों ओर जल से घिरा हुआ भूभाग जो होता है उसे टापू कहते हैं। क्या कहते हैं? टापू कहते हैं। मूल बातों को संक्षेप में लिखना टिप्पणी होती। क्या कहते हैं? टिप्पणी कहते हैं। तीन कालों को जानने वाला जो होता है उसे त्रिकालदर्शी कहते हैं। क्या कहते हैं? त्रिकालदर्शी कहते हैं। धरती और आकाश के बीच का स्थान जो होता है उसे त्रिशंकु कहते हैं। क्या कहते हैं? त्रिशंकु कहते हैं। अध्यात्म के तत्वों को जानने वाला जो होता है उसे तत्वज्ञ कहते हैं। करने की प्रबल इच्छा जो होती है, कुछ करने की प्रबल, तैरने की जो होती है, यहाँ पर करने नहीं होता, तैरने की जो प्रबल इच्छा होती है उसे तितीर्षु कहते हैं। क्या कहते हैं? तितीर्षु कहते हैं। जिसे त्याग देना उचित हो उसे त्याज्य कहते हैं। क्या कहते हैं? त्याज्य कहते हैं। वह वस्तु जिसमें बाण रखे जाएं, क्या रखे जाएं? बाण रखे जाएं, उसे तुड़ीर कहते हैं। क्या कहते हैं? तुड़ीर कहते हैं। जिसको त्याग दिया गया हो उसे त्यक्त कहते हैं। क्या कहते हैं? त्यक्त कहते हैं। किसी के पास रखी हुई दूसरे की जो वस्तु होती है उसे थाथी या धरोहर कहते हैं। क्या कहते हैं? थाथी या धरोहर कहते हैं। जिसका जन्म दो बार हुआ हो उसे द्विज कहते हैं। क्या कहते हैं? द्विज कहते हैं। अंडे को भी द्विज कहते हैं, ब्राह्मण को भी द्विज कहते हैं।
गोद लिया हुआ पुत्र जो होता है उसे दत्तक कहते हैं। जहां जाना कठिन होता उसे दुर्गम हो कहते हैं। जहां पर स्थान जाए इस स्थान पर जाना कठिन होता उसे दुर्गम कहते हैं। जिसका दमन करना कठिन हो उसे दुर्दम्य कहते हैं। क्या कहते हैं? दुर्दम्य कहते हैं। जो दो भाषाओं को बोलता उसे द्विभाषी कहते हैं। जो दो से अधिक जानता बहुत सी भाषाएं उसे बहुभाषी कहते हैं। जिसे पीड़ित किया जाए उसे दलित कहते हैं। वह व्यक्ति जो अपने ऋणों को चुकता करने में असमर्थ होता है उसे दिवालिया कहते हैं। क्या कहते हैं? दिवालिया कहते हैं। जिसके 10 मुख होते हैं उसे दशानन कहते हैं। क्या कहते हैं? दशानन कहते हैं। अनुचित बात के लिए आग्रह जो होता उसे दुराग्रह कहते हैं। जिसका समाधान या उपचार करना कठिन हो उसे दुसाध्य कहते हैं। क्या कहते हैं? दुसाध्य कहते हैं। जिस पर विजय पाना कठिन होता उसे दुर्जेय कहते हैं। क्या कहते हैं? दुर्जेय कहते हैं। जिसे भेदना या तोड़ना कठिन होता उसे दुर्भेद्य कहते हैं। क्या कहते हैं? दुर्भेद्य कहते हैं। अपने देश से विश्वासघात करने वाला जो होता है उसे देशद्रोही कहते हैं। क्या कहते हैं? देशद्रोही कहते हैं। द्रुत गति से जानने वाला जो होता है उसे द्रुतगामी कहते हैं। क्या कहते हैं? द्रुतगामी कहते हैं। जंगल की जो आग होती है उसे दावानल कहते हैं। और जबकि पेट की जो आग होती है उसे जठराग्नि कहते हैं। जो बहुत सी कठिनाइयों से मिलता है उसे दुर्लभ कहते हैं। जो बहुत कठिनाई से मिलता है उसे दुर्लभ कहते हैं। जिसे करना बहुत कठिन होता है उसे दुष्कर कहते हैं। ऐसा अकाल की भिक्षा लेना भी कठिन हो उसे दुर्भिक्ष अकाल कहते हैं। क्या कहते हैं? दुर्भिक्ष कहते हैं। आंख की बीमारी जो होती है उसे दृष्टि दोष कहते हैं। गलत उद्देश्य की जाने वाली मंत्रणा जो साजिश होती है उसे दुरभिसंधि कहते हैं। क्या कहते हैं? दुरभिसंधि कहते हैं। जिस वर की शादी दूसरी बार हो रही उसे द्विवर कहते हैं। क्या कहते हैं? द्विवर कहते हैं। धन का देवता जो कुबेर था, धन देने वाला जो होता है उसे धनद कहते हैं। धार्मिक सिद्धांतों के अनुसार आचरण करने वाला जो होता है उसे धर्मात्मा कहते हैं। क्या कहते हैं? धर्मात्मा कहते हैं। जो भयभीत ना होता उसे निर्भय कहते हैं। क्या कहते हैं? निर्भय कहते हैं या निर्भीक कहते हैं। मांस ना खाने वाला जो होता उसे निरामिष कहते हैं। जो खाने वाला होता है उसे सामिष कहते हैं। जो ईश्वर को मानता है उसे नास्तिक कहते हैं। क्या कहते हैं? नास्तिक कहते हैं। रात्रि में विचरण करने वाला जो होता है उसे निशाचर कहते हैं। क्या कहते हैं? निशाचर कहते हैं। जिसका कोई आधार ना होता हो उसे निराधार कहते हैं। क्या कहते हैं? निराधार कहते हैं। जिसका कोई आश्रय ना होता हो उसे निराश्रय कहते हैं। जो निंदा के योग्य ना होता हो उसे निंदनीय कहते हैं। क्या कहते हैं? निंदनीय कहते हैं। उपकार के बदले किया गया जो कार्य होता है, उपकार के बदले किया गया जो उपकार होता है उसे प्रत्युपकार कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रत्युपकार कहते हैं। जो गिरा हुआ होता है उसे पतित कहते हैं। क्या कहते हैं? पतित कहते हैं। बच्चा जनने वाली जो स्त्री होती है उसे प्रसूता कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रसूता कहते हैं। जो अपनी जन्मभूमि छोड़कर विदेश में वास करता है उसे प्रवासी कहते हैं। किए हुए पाप का दंड स्वरूप भोगना प्रायश्चित होता है। क्या होता? प्रायश्चित होता है।
जो प्रमाण से सिद्ध हो सके उसे प्रमेय कहते हैं। किए हुए परिश्रम के बदले में मिलने वाला जो धन होता वो पारिश्रमिक होता है। क्या होता? पारिश्रमिक होता है। जिसे पानी या किसी और वस्तु को पीने की प्यास होती उसे पिपासु कहते हैं। क्या कहते हैं? पिपासु कहते हैं। जिसके पार देखा जा सके उसे पारदर्शी या पारदर्शक कहते हैं। पारदर्शी या पारदर्शक कहते हैं। व्यक्ति जो ठीक समय पर तुरंत किसी बात का युक्ति को सोच लेता है उसे प्रत्युत्पन्न मत कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रत्युत्पन्न मत कहते हैं। पृथ्वी से संबंधित या मिट्टी का बना हुआ होता है उसे पार्थिव कहते हैं। क्या कहते हैं? पार्थिव कहते हैं। देखने में प्रिय लगे उसे प्रियदर्शी कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रियदर्शी कहते हैं। पत्ते की बनी हुई कुटी जो होती है उसे पर्णकुटी कहते हैं। क्या कहते हैं? पर्णकुटी कहते हैं। दिन का पहला भाग सवेरे से दोपहर तक या दोपहर से पूर्व का जब समय होता है उसे पूर्वाह्न कहते हैं। क्या कहते हैं? पूर्वाह्न कहते हैं। पुस्तक या लेखक की हस्तलिखित जो प्रति होती है उसे पांडुलिपि कहते हैं। क्या कहते हैं? पांडुलिपि कहते हैं। दूसरों का उपकार या भला करने वाला जो होता है उसे परोपकारी कहा जाता। प्रिय बोलने वाली जो स्त्री होती उसे प्रियंवदा कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रियंवदा कहते हैं। पर पुरुष से प्रेम करने वाली या दूसरे पे अनुरक्त स्त्री जो होती उसे परकीया कहते हैं। क्या कहते हैं? परकीया कहते हैं। लौट कर आया हुआ जो होता है उसे प्रत्यावर्ती कहते हैं। जो दूसरों के सहारे जीवित रहे उसे परजीवी कहते हैं। क्या कहते हैं? परजीवी कहते हैं। शीघ्र आग पकड़ने वाला जो होता उसे प्रज्वलनशील कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रज्वलनशील कहते हैं। जिसकी परीक्षा ली जा चुकी होती है उसे परीक्षित कहते हैं। स्त्री जिसे पति ने छोड़ दिया हो उसे परित्यक्ता कहते हैं। क्या कहते हैं? परित्यक्ता कहते हैं। वह नायिका जिसका पति विदेश से आने वाला होता है, विदेश को जाने वाला होता है, जो आने वाला होता है उसे आगमस्य पतिका कहते हैं, और जबकि जाने वाला जो होता है वो उसे प्रवृत्तस्य पतिका कहते हैं। जिसकी बाहें अधिक लंबी होती उसे प्रलंब बाहु कहते हैं। जिसकी बाहें घुटनों तक होती हैं उसे अजान बाहु कहते हैं। समान रूप से आगे बढ़ने की जो चेष्टा होती है उसे प्रतिस्पर्धा कहते हैं। किसी विषय में दक्षता या प्राप्त करने वाला जो होता है उसे पारंगत या दक्ष कहते हैं। आय से अधिक बेकार में खर्च करने वाला जो होता है उसे फिजूल खर्च कहते हैं। क्या कहते हैं? फिजूल खर्च कहते हैं। घूम फिर कर सौदा बेचने वाला जो होता है उसे फेरी वाला कहते हैं। क्या कहते हैं? फेरी वाला कहते हैं। जिसने अनेक विषयों का ज्ञान सुना हो और स्मरण कर लिया हो उसे बहुश्रुत कहते हैं। क्या कहते हैं? बहुश्रुत कहते हैं। जो बहुत से विषयों का जानकार हो उसे बहुज्ञ कहते हैं। क्या कहते हैं? बहुज्ञ कहते हैं। बहुत सी भाषा को बोलने वाला जो होता उसे बहुभाषा भाषी कहते हैं। क्या कहते हैं? बहुभाषा भाषी कहते हैं। खाने की जो इच्छा होती है उसे बुभुक्षा कहते हैं। क्या कहते हैं? बुभुक्षा कहते हैं। यह सिद्धांत की देवता बहुत से हैं जिनकी उपासना की जानी चाहिए, उसे बहुदेववाद कहते हैं। क्या कहते हैं? बहुदेववाद कहते हैं। सागर में लगने वाली जो आग होती है उसे बड़वानल कहते हैं। ध्यान या विचार करने वाला जो होता है उसे ध्याता कहते हैं। क्या कहते हैं? ध्याता कहते हैं। मछली पकड़ने वाली जो जाति होती है उसे धीवर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? धीवर कहा जाता है। जो शंका करने योग्य ना हो वो निशंक होता है। क्या होता है? निशंक होता है। निम्न कोटि का जो होता है निकृष्ट होता है। क्या होता है? निकृष्ट होता है। जिसकी कोई संतान ना होती उसे निसंतान कहते हैं। क्या कहते हैं? निसंतान कहते हैं। जिसका कंठ नीला होता है उसे नीलकंठ कहते हैं। क्या कहते हैं? नीलकंठ कहते हैं। जिसका कोई अर्थ ना हो उसे निरर्थक कहते हैं। क्या कहते हैं? निरर्थक कहते हैं। नाक से बाहर निकलने वाली जो श्वास होती है उसे निश्वास कहते हैं। क्या कहते हैं? निश्वास कहते हैं। हाल की ब्याही स्त्री जो होती उसे नवोढ़ा कहते हैं। क्या कहते हैं? नवोढ़ा कहते हैं। जो व्यक्ति शासन अथवा शासन व्यवस्था में विश्वास न रखता हो उसे निरंकुशवादी कहते हैं। क्या कहते हैं? निरंकुशवादी कहते हैं। जिसमें तेज ना हो उसे निस्तेज कहते हैं। क्या कहते हैं? निस्तेज कहते हैं। जिसके विषय में मतभेद ना हो उसे निर्विवाद कहते हैं। क्या कहते हैं? निर्विवाद कहते हैं। नगर में रहने वाला जो होता है उसे नागरिक कहते हैं। जो गणना के अयोग्य होता उसे नगण्य कहते हैं। क्या कहते हैं? नगण्य कहते हैं। जिनके मन या हृदय में दया ना हो उसे निर्दय या निर्दयी कहते हैं। क्या कहते हैं? निर्दय या निर्दयी कहते हैं। जिसके हृदय में ममता ना होती उसे निर्मम कहते हैं। क्या कहते हैं? निर्मम कहते हैं। जिस स्त्री के संतान पैदा ना हो उसे बंधा या बांझ कहते हैं। क्या कहते हैं? बंधा या बांझ कहते हैं जिस स्त्री के कोई संतान पैदा नहीं होती है। जो भू को धारण करती है उसे भूधर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भूधर। गर्भ में बालक की हत्या जो होती है वो भ्रूण हत्या होती है। कौन सी होती है? भ्रूण हत्या होती है। यूरोप और भारत से संबंधित होती है उसे भारोपीय कहते हैं। क्या कहते हैं? भारोपीय कहते हैं। जो यूरोप और एशिया से संबंधित होती है उसे यूरेशिया कहते हैं। क्रोध करने वाली स्त्री जो होती है उसे भामिनी कहते हैं। क्या कहते हैं? भामिनी कहते हैं। आगे घटित होने वाला जो होता है उसे भावी कहते हैं। भावी कहते हैं जो आगे घटित होने वाला होता है। जो व्यक्ति भाग्य पर विश्वास करे उसे भाग्यवादी कहते हैं। क्या कहते हैं? भाग्यवादी कहते हैं। किसी टूटी हुई इमारत का बचा हुआ जो अंश होता उसे भागनावशेष कहते हैं। क्या कहते हैं? भागनावशेष कहते हैं। मर जाने की जो कामना होती है उसे मुमूर्षा कहते हैं। क्या कहते हैं? मुमूर्षा कहते हैं। मन को हर लेने वाला जो होता है उसे मनोहर कहते हैं। क्या कहते हैं? मनोहर कहते हैं। जिसके विषय में मतभेद ना हो उसे मतैक्य कहते हैं। बालुकामय प्रदेश जो होता है उसे मरुस्थल कहते हैं। क्या कहते हैं? मरुस्थल कहते हैं। जिसे मोक्ष प्राप्त करने की इच्छा ना हो उसे मुमुक्षु कहते हैं।
मन की बात जानने वाला जो होता है उसे मर्मज्ञ कहते हैं। क्या कहते हैं? मर्मज्ञ कहते हैं। जिसने मृत्यु को जीत लिया हो उसे मृत्युंजय कहते हैं। क्या कहते हैं? मृत्युंजय कहते हैं। जो थोड़ा और नपा तुला भोजन करता है उसे मिताहारी या अल्पाहारी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? अल्पाहारी या मिताहारी भी कहते हैं। अल्पाहारी या मिताहारी की कहते हैं। जिसके हृदय को चोट पहुंची हो उसे मर्माहत कहते हैं। क्या कहते हैं? मर्माहत कहते हैं। प्रिय वचन बोलने वाली स्त्री जो होती है उसे मृदुभाषणी कहते हैं। क्या कहते हैं? मृदुभाषणी कहते हैं। जो मृत्यु के समीप हो उसे मरणासन कहते हैं। क्या कहते हैं? मरणासन कहते हैं। जिसने यश प्राप्त किया हो या जिसका यह चारों ओर फैला हुआ हो, यश फैला हुआ हो, उसे यशस्वी कहते हैं। क्या कहते हैं? यशस्वी कहते हैं। अपनी शक्ति भरी जो होती उसे यथाशक्ति कहते हैं। क्या कहते हैं? यथाशक्ति कहते हैं। युद्ध करने की जो इच्छा होती है उसे युयुत्सा कहते हैं। क्या कहते हैं? युयुत्सा कहते हैं। अपने युग का बहुत बड़ा पुरुष जो होता है उसे युग पुरुष कहते हैं। क्या कहते हैं? युग पुरुष कहते हैं। यह जो युद्ध में स्थिर रहता हो उसे युधिष्ठिर कहते हैं। क्या कहते हैं? युधिष्ठिर कहते हैं। जो कोई वस्तु या भिक्षा मांगता हो उसे याचक कहते हैं। जो कोई वस्तु या भिक्षा मांगता हो उसे याचक कहते हैं। युग का निर्माण करने वाला जो होता है उसे युग निर्माता कहते हैं। जैसा उचित हो वैसा होता है, यथोचित होता है। क्या होता है? यथोचित होता है। जहां नाटक खेला जाता है उसे रंगमंच कहा जाता है। जहां नाटक जो है खेला जाता है उसे रंगमंच कहते हैं। खून से रंगा हुआ जो होता है उसे रक्त रंजित कहते हैं। क्या कहते हैं? रक्त रंजित कहते हैं। जहां रानी निवास करती है उसे रनिवास कहते हैं। क्या कहते हैं? रनिवास कहते हैं। गोपियों का घेरा बांधकर नाचने की जो क्रिया होती है उसे रास कहते हैं। क्या कहते हैं? रास कहते हैं। वह धन जो आधिकारिक रूप से राज्य को मिलता है उसे राजस्व कहते हैं। क्या कहते हैं? राजस्व कहते हैं। रक्षा करने वाला जो होता है उसे रक्षक कहते हैं। क्या कहते हैं? रक्षक कहते हैं। आय व्यय लेन देन का लेखा जोखा करने वाला उसे लेखाकार कहते हैं। क्या कहते हैं? लेखाकार कहते हैं। जिसका इलाज ना होता उसे ला इलाज कहते हैं। जैसे जिसका साध्य ना हो वो असाध्य होता है। कुछ लाभ पाने की चाह जो होती है उसे लिप्सा कहते हैं। क्या कहते हैं? लिप्सा कहते हैं। वह शासन प्रणाली जो लोक द्वारा लोक के लिए होती है उसे लोकतंत्र कहते हैं। क्या कहते हैं? लोकतंत्र कहते हैं। जिसका पेट या उदर लंबा होता है उसे लंबोदर कहते हैं। क्या कहते हैं? लंबोदर कहते हैं। वह देवी जिसके हाथ में वीणा होती उसे वीणा पाड़ी कहते हैं। क्या कहते हैं? वीणा पाड़ी कहते हैं। बीड़ा पाड़ी कहते हैं। ठीक है, बीड़ा पाड़ी कहते हैं। अच्छे बुरे की पहचान करने का ज्ञान जो होता है उसे विवेक कहते हैं। बहुत अधिक जानकारी रखने वाला जो होता है उसे विज्ञ कहते हैं।
वह स्त्री जिसका पति जीवित ना हो उसे विधवा कहते हैं। क्या कहते हैं? विधवा कहते हैं। किसी मामले के विरुद्ध दिया गया मत जो होता उसे विमति कहते हैं। क्या कहते हैं? विमति कहते हैं। बचपन और जवानी के बीच की अवस्था जो होती उसे यवा संधि कहते हैं। क्या कहते हैं? यवा संधि कहते हैं। जो सब में व्याप्त होता उसे विभु कहते हैं। क्या कहते हैं? विभु कहते हैं। वह कन्या जिसका विवाह कर देने का वचन दे दिया गया होता उसे वागदाता कहते हैं। क्या कहते हैं? उसे वागदत्ता कहते हैं। किसी के विरुद्ध मुकदमा दायर करने वाला जो होता उसे वादी कहते हैं। क्या कहते हैं? वादी कहते हैं। जो मुकदमा किसी के विरुद्ध दायर करता है उसे वादी कहते हैं। अवैध यौन संबंध रखने वाला जो होता उसे व्याभिचारी कहते हैं। क्या कहते हैं? व्याभिचारी कहते हैं। जिसके हाथ में वज्र होता उसे वज्रपाणि कहते हैं। वज्रपाणि कहते हैं। जिस पुरुष की पत्नी साथ ना हो उसे विपत्नीक कहते हैं। क्या कहते हैं? विपत्नीक कहते हैं। वसुदेव के पुत्र को वासुदेव कहते हैं। वासुदेव श्री कृष्ण थे, वसुदेव के पुत्र। व्याकरण को जानने वाला व्याकरण क्या होता है? व्याकरण होता है। अधिक बोलने वाला जो होता है वो वाचाल होता है, कम बोलने वाला मितभाषी होता है। जो दूसरों के कार्य में विघ्न डालता उसे विघ्नकर्ता कहते हैं। क्या कहते हैं? विघ्नकर्ता कहते हैं। वेतन पर काम करने वाला वह जो होता है उसे वैतनिक कहते हैं। जो वेतन पर काम नहीं करता उसे अवैतनिक कहते हैं। शरण में आया हुआ जो होता है उसे शरणागत कहते हैं। सदा बना रहने वाला जो होता है उसे शाश्वत कहते हैं। क्या कहते हैं? शाश्वत कहते हैं। 100 वर्ष की अवधि या समय जो होता है उसे शताब्दी कहते हैं। 100 वर्ष की अवधि या समय को शताब्दी कहते हैं। शवों को जलाने का जो स्थान होता है उसे शमशान कहते हैं। क्या कहते हैं? शमशान कहते हैं। हमेशा दूसरों पर संदेह करने वाला जो होता है उसे शंकालु कहते हैं। जिसके सिर पर चंद्रमा होता है उसे शशिधर कहते हैं। क्या कहते हैं? शशिधर कहते हैं। जिसके हाथ में शूल होता है उसे शूलपाणि कहते हैं। क्या कहते हैं? शूलपाणि कहते हैं। शत्रुओं का हनन करने वाला जो होता है उसे शत्रुघ्न कहते हैं। क्या कहते हैं? शत्रुघ्न कहते हैं। छह भुजाओं वाला जो होता है उसे षटभुज कहते हैं। क्या कहते हैं? षटभुज कहते हैं। क्या कहते हैं? षटभुज कहते हैं। स्वेद से उत्पन्न होने वाला जो होता है स्वेदज होता है। क्या होता है? स्वेदज होता है। अपना हित चाहने वाला जो होता है वो स्वार्थी होता है। क्या होता है? स्वार्थी होता है। जो तालाबों में जन्मता हो उसे सरसिज कहते हैं। क्या कहते हैं? सरसिज कहते हैं। स्वयं के भरोसे रहने वाला जो होता है उसे स्वावलंबी कहते हैं। क्या कहते हैं? स्वावलंबी कहते हैं। किसी दूसरे स्थान पर अस्थायी रूप से काम करने वाली जो होती उसे स्थानापन्न कहते हैं। क्या कहते हैं? स्थानापन्न कहते हैं। मांसी युक्त जो खाद्य पदार्थ होता है उसे सामिष कहते हैं। क्या कहते हैं? सामिष कहते हैं। अपने आप से उत्पन्न होने वाला जो होता है उसे स्वसंभू कहते हैं। क्या कहते हैं? स्वसंभू कहते हैं। अच्छी आंखों वाली जो स्त्री होती उसे सुनैना कहते हैं। क्या कहते हैं? सुनैना कहते हैं। अच्छी आंखों वाली जो स्त्री होती उसे सुनैना कहते हैं। जिसकी गर्दन सुंदर हो उसे सुग्रीव कहते हैं। जैसे किसकी, जिसकी जो कबूतर की जो, जिस कबूतर की जो, जिसकी सुंदर जो गर्दन कबूतर की तरह होती है सुंदर, उसे कपोत ग्रीवा कहते थे। जो एक ही माता के उदर से उत्पन्न होता उसे सहोदर कहते हैं। क्या कहते हैं? सहोदर कहते हैं। जो बाएं हाथ से काम करता हो उसे सव्यसाची कहते हैं। क्या कहते हैं? सव्यसाची कहते हैं। नदियों के मिलने का स्थान जो होता है वो संगम होता है। क्या होता है? संगम होता है। जिसके संबंध में संदेह हो उसे संदिग्ध कहते हैं। क्या कहते हैं? संदिग्ध कहते हैं। जो सर्वत्र व्याप्त होता है उसे सर्वव्यापी कहते हैं। क्या कहते हैं? सर्वव्यापी कहते हैं। जो आसानी से प्राप्त किया जा सके उसे सुग्राह्य कहता है। क्या कहते हैं? सुग्राह्य कहते हैं। जो स्त्री के वसुभूत हो, जो स्त्री के वसुभूत हो या जो स्त्री के स्वभाव का हो उसे स्त्रैण कहते हैं। क्या कहते हैं? स्त्रैण कहते हैं। क्या कहते हैं? स्त्रैण कहते हैं। जो स्त्री के वसुभूत हो या स्त्री के स्वभाव का हो उसे स्त्रैण कहते हैं। एक ही समय में होने वाला जो होता है उसे समकालीन या समसामयिक कहते हैं। क्या कहते हैं? समकालीन या समसामयिक कहते हैं। संपूर्ण समाज से संबंधित होता है उसे समष्टि मूलक कहते हैं। क्या कहते हैं? समष्टि मूलक कहते हैं। सब कुछ खाने वाला जो होता है उसे सर्वभक्षी कहते हैं। क्या कहते हैं? सर्वभक्षी कहते हैं, जो सब कुछ खाने वाला होता है। जिसका उत्साह मर चुका होता है उसे हतोत्साहित कहते हैं। क्या कहते हैं? हतोत्साहित कहते हैं। जिसका उत्साह जीवित होता है उसे प्रोत्साहित कहते हैं। वह स्त्री जो हंस के समान गति से चलती उसे हंस गामिनी कहते हैं। क्या कहते हैं? हंस गामिनी कहते हैं। जिसने पुण्य कार्य हेतु प्राण दिए हो उसे हुतात्मा कहते हैं। क्या कहते हैं? हुतात्मा कहते हैं। भला या हित चाहने वाला जो होता है उसे हितैषी कहते हैं। क्या कहते हैं? हितैषी कहते हैं। हाथी की पीठ पर रखी जाने वाली चौकी जो होती है उसे हौदा कहते हैं। क्या कहते हैं? हौदा कहते हैं। क्षण भर में नष्ट होने वाला जो होता है उसे क्षण भंगुर कहते हैं। जहां पृथ्वी और आकाश मिलते हुए दिखाई पड़ते हैं उसे क्षितिज कहते हैं। क्या कहते हैं? क्षितिज कहते हैं। भूख से व्याकुल जो होता है उसे क्षुधातुर कहते हैं। क्या कहते हैं? क्षुधातुर कहते हैं। तीनों लोकों का जो ज्ञाता होता है उसे त्रिकालज्ञ कहते हैं। क्या कहते हैं? त्रिकालज्ञ कहते हैं। रात्रि का तीसरा पहर जो होता है उसे त्रियामा कहते हैं। क्या कहते हैं? त्रियामा कहते हैं। तीन नदियों का जो संगम होता है गंगा, यमुना और सरस्वती, उसे त्रिवेणी कहते हैं। क्या कहते हैं? त्रिवेणी कहते हैं। हर 3 महीने में घटित होने वाला जो होता है उसे त्रैमासिक कहते हैं। क्या कहते हैं? त्रैमासिक कहते हैं। भूत भविष्य और वर्तमान को देखने वाला जो होता है उसे त्रिकालदर्शी कहते हैं। क्या कहते हैं? त्रिकालदर्शी कहते हैं। जो जानता होता है उसे ज्ञाता कहते हैं। क्या कहते हैं? ज्ञानता कहते हैं। जिसने ज्ञान प्राप्त करने की प्यास होती उसे ज्ञान पिपासु कहते हैं। क्या कहते हैं? ज्ञान पिपासु कहते हैं। जिसने उधार लिया होता है उसे ऋणी कहते हैं। क्या कहते हैं? ऋणी कहते हैं। और इसी के साथ में ये CLASS जो है आपकी समाप्त होती है। आप लोगों को अगर ये CLASS समाप्त पसंद आती है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ठीक है दोस्तों, मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।